नमस्कार दोस्तों, ज्यान सागर में आपका स्वागत है दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा इलाइची के चमतकारी गोण हरी इलाइची के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा चाहे पूजा पाठ हो, मसाला हो या मिठाई बनाने का कार्य हो सभी में इलाइची का प्रयोग होता है ये छोटी सी इलाइची खुद में अनेकों गोण समेटे हुए है जिस तरह चाहे में इलाइची डायनेस से उसका स्वाद बढ़ जाता है उसी तरह अपनी जिन्दगी में इसका उप्योग करने से आप कई परिसानियों से दूर रह सकते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा इलाइची का कुछ ऐसे अचूख सरल उपाए जिन्हें अपना कर आप अपने जीवन में सुख और संपत्ति को बढ़ाने में काम ला सकते हैं दोस्तों आएज जानते हैं इलाइची के चमतकारी गोण एक कारी की सफलता है तू किसी महत्पूर्ण कार से बाहर जा रहे हो तो प्रातर काल तीन इलाइची दाएँ हाथ की मुठी में रखें और स्री स्री बोलें फिर उसे खा लें खाने के बाद बाहर जाएं दो सुक्र का उपाय यदि आपका सुक्र कमजोड है या खराब असर दे रहा है तो एक लोटा जल लेकर दो बड़ी इलाइची डालकर पानी को आधा होने तक उबालें फिर इस पानी को अपने नहाने वाले पानी में मिलाकर असनान करें असनान करते वक्त पवित्रता का ध्यान रखें ículo 3. सिग्र विवार के लिए यदि विवाह में विलंब हो रहा हो तो यह प्रयोग सुक्लपच के पर्थम गुरुवार से किया जा सकता है इस प्रयोग में मंदिर में गुरुवार की साम को दो हरी इलाइची के साथ पांच प्रकार की मिठाई और सुद्ध घी के दीपक के साथ जल और पित करना चाहिए यदि इस्त्री है तो गुरुवार को करें और पूरु से तो सुक्रुवार को करें चार पती पत्नी में प्रेम अस्थापित करने के लिए अगर पती का पत्नी के प्रती प्यार कम हो गया हो तो श्री कृष्ण का अस्मरा कर सुक्रवार के दिन तीन इनाइची अपने बदन से अस्पर्श करके पल्लू या रुमाल में बांध कर अपने पास ही रखें सनिवार की सुबा उस इलाइची को पीश कर किसी भी विंजन में मिलाकर पती को खिला दें ऐसा तीन सुक्रवार को करना है तो लाब मिलेगा इसके अलावा यह उपाय रहिवार को भी कर सकते हैं 5. सिच्छा में सफलता के लिए सुक्ल पच के पहले विरस्पतिवार को सुर्योदय से ठीक आधा घंटे पहले बढ के पत्ते पर पांच अलग-अलग प्रकार की मिठाईयां तथा दो इलाइची पीपल के विरिच के नीचे सरधा भाव के साथ रखें और अपनी सिच्छा के प्रती कामना करें घर आते समय पीछे मूर कर ना देखें इस प्रकार बिना करम टूटे तीन ब्रस पतिवार करें इसके अलावा यह प्रयोग भी आजमा सकते हैं अगर प्राही में अच्छे नमबर चाहिए तो एक इलाइची को दूद में उबालकर साथ सोंबार किसी गरीब को पिला दीजिए छै दरिद्रता दूर करने के लिए किसी दरिद्र असहाय या हिज़रों को एक सिक्का दान करें साथ ही उसे हरी इलाइची खिलाएं ऐसा जब भी मौका मिले करते रहें यदी यह तोटका नहीं कर सकते तो अगर आप धनवान बनना चाहते हैं तो अपने पर्स में हमेशा 5 इलाइची जरूर रखें साथ सुन्दर बीवी पाने के लिए यदी आप सुन्दर बीवी चाहते हैं तो हर गरुबार सुबह पांच इलाइची पीले वस्तर के साथ किसी गरीब को दान करें या उपाय कम से कम पांच गुरूबार करें इस उपाय से अवस्यलाब होगा आठ वेतन और प्रोमोशन के लिए अगर लाख मेनत करने पर भी मन चाहा वेतन या प्रोमोशन नहीं मिल रहा है तो आज से ही रोज रात में एक हरे कपड़े में इलाइची को बांद कर तकिये के नीचे रख कर सो जाए राता हुसे घर के बाहर किसी वेक्ति को दे दीजिए